चलिए एक बार फिर नए वीडियो को शुरुआत करते हैं और आज का टॉपिक जो है वेक्टर में डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट का जो भी आप लोग का प्रश्न आता है एग्जाम में ना, आप लोग डर जाते हो। जैसे इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आपसे फॉर्मूला पूछ लेता है, आप लोग एकदम लगता है कि अब हमें याद नहीं है, गलती करके आए तो कंफ्यूज आए तो क्या क्या करते हो पता नहीं चलता है। लेकिन इस वीडियो को देख लेंगे, जिस तरह से हम सारे क्वेश्चन का भी हल करेंगे ना, उस तरीके से आप लोग भी सभी क्वेश्चन का वेक्टर का गर्दा उड़ा दोगे डॉट प्रोडक्ट से, जो भी प्रश्न आएगा आपके एग्जाम में। देखो I vector dot I vector, इसका value one, J vector dot J vector one, K vector dot K vector one, J I vector dot J vector zero, J vector dot K vector zero, K vector dot I vector zero. आप भी इतना फास्ट कोई भी प्रश्न आएगा इसके मदद से बहुत ही फास्ट बना दोगे। आप लोग को दिक्कत कहाँ होती है कि यहाँ पर जो है ना समझे में नहीं आता है, अभी पढ़ाया जाएगा बाद में भूल जाते हो। आप लोग पढ़ते समय तो याद रहती है बातें, लेकिन कुछ देर बाद भूल जाते हैं। तो वही नहीं भूलने के वजह से ये वीडियो हम बना रहे हैं। ये मेरा एपिसोड वन है। इस एपिसोड में डॉट प्रोडक्ट का गर्दा उड़ने वाला है। इतना बेसिक से आप लोग को सारे कंसेप्ट पढ़ा देंगे कि आप लोग को भी एक भी एग्जाम में क्वेश्चन डॉट प्रोडक्ट से नहीं छूटने वाला है। इस वीडियो को सिर्फ अंत तक देख लीजिएगा, फिर मजा आ जाएगा। ठीक है, चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मात्रक सदिश या इकाई सदिश से हम चलेंगे। पहले इस जो फार्मूला लिखवाए हैं इस फार्मूला पर हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों को हम कुछ बातें बताएंगे, कंसेप्ट पढ़ाएंगे। नहीं कंसेप्ट समझिएगा सब भूल जाएंगे, पढ़ना बेकार हो जाएगा। आइए, मात्रक सदिश या इकाई सदिश क्या होता है ये भी आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। मात्रक सदिश है, मात्रक सदिश या इकाई सदिश, इकाई सदिश। अब ये मात्रक सदिश कह दे या इकाई सदिश कह दे, ये क्या होता है आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है। यही से हम स्टार्ट कर रहे हैं। मात्रक सदिश या इकाई सदिश कहने का मतलब होता है ए वेक्टर का मापांक में दिया गया है, ए वेक्टर मापांक कह दे या ए स्क्वायर कह दे, उसका जो वैल्यू होता है वन होता है। मात्रक सदिश यानी इकाई सदिश का जो मान होता है एक होता है, इसे याद रखिएगा। यदि इसका वैल्यू पूछा जाए उसका वैल्यू वन होगा। ए स्क्वायर का वैल्यू मात्रक सदिश में पूछा जाएगा उसका वैल्यू वन होता है। बात समझ गए? इसी कंसेप्ट से हम लोग आगे बढ़ेंगे। वीडियो को अच्छे से देखते चलिएगा। हर एक फार्मूला आप लोग को बहुत ही अच्छे से याद करा देंगे जो जिंदगी भर आप नहीं भूल पाओगे। समझ आइए हम इसको हटा करके लंब इकाई सदिश के बारे में हम थोड़ा जानकारी लेते हैं, उसके बाद सारे चीजें क्लियर हो जाएगी। क्या हमने बोला, लंब इकाई सदिश। अब लंब इकाई सदिश क्या है इस पर थोड़ा चर्चा करना है और इसी को समझ जाइएगा ना, एक भी आपको डॉट प्रोडक्ट से क्वेश्चन छूटेगा नहीं। समझिए, यहाँ पर आइए, ये देखिए एक्स हो गया और ये वाई हो गया और ये जो होता है जेड होता है, ये तो बात जानते हैं। इसके साथ अल्फा कोण बनाता है, इसके साथ बीटा बनाता है और इसके साथ गामा बनाता है। बात को समझ में आया? लंब इकाई सदिश एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और ये जेड हो जाएगा, सॉरी ये जेड हो जाएगा, इसके साथ अल्फा, इसके साथ बीटा, इसके साथ गामा बनाता है। अब एक्स एक्सिस के साथ में आई वेक्टर, वाई के साथ में जे वेक्टर, जेड के साथ में के वेक्टर। इसी कंसेप्ट को समझ जाएंगे तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता है कि डॉट वेक्टर से आपका क्वेश्चन गलत हो जाए। मैं कहने का मतलब है कि एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, समझ गए? इसको समझिए सिर्फ। तो एक फॉर्मूला बस याद कर लीजिए मेरे भाई, फिर आप गलती कर ही नहीं सकते हो। वो कौन सा फॉर्मूला है, ये देखो, A vector dot B vector, इसी पर सारे फॉर्मूला बनेंगे। A vector dot B vector का फॉर्मूला होता है A vector into B vector dot cos theta होता है। बस आप इससे याद कर लो। A vector dot B vector का फॉर्मूला भी डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसे याद करिए कि A vector dot B vector का फॉर्मूला होता है A vector dot B vector into cos theta होता है। समझ में आई बातें? अब चलिए हम आपसे पूछेंगे, यहाँ आई है, जे है, के है। अब डॉट वेक्टर में फॉर्मूला कौन कौन से बनता है? जो हमने लिखा था ना फास्ट, वही सिर्फ छह फॉर्मूला बनता है। तो पहला है, ध्यान दीजिएगा, पहला है कि आपको I vector dot I vector का फॉर्मूला क्या होगा। तो I vector dot I vector का जो फॉर्मूला होता है वन होता है। अब आप कहेंगे सर वन आखिर क्यों होता है, तो प्रूफ दिखाएंगे और आप भी ऐसा सीख जाएंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। इसका हम प्रूफ दिखाते हैं, कैसे दिखाएंगे जी, इस फार्मूला के मदद से। I vector dot I vector, A vector dot B vector, A vector dot B vector, यानी ए का भी मान आई है, बी का भी मान आई ही है। इसी के मदद से हम लोग यहाँ सॉल्व करने वाले हैं। बात को समझ रहे हैं ना?
तो देखिए ए का मान आई है, बी का मान भी आई है, इस फॉर्मूला पर इसको रखते हैं तो क्या हो जाएगा, पहली नंबर में आई वेक्टर होगा इंटू बी वेक्टर का मान आई ही है और इंटू में कॉस थीटा। अब कहोगे कि सर थीटा का मान कहाँ से लाइएगा, ये भी तो बता दीजिए। तो देखो थीटा का मान कहाँ से लाएंगे, एक क्या बोला है I dot I, मतलब आई वाला ही एंगल में चलना है, जे में नहीं जाना है। तो आई कहाँ मिल रहा है, यहां पर, और आई के आई के साथ में कोण क्या बना रहा है, इसके साथ क्या कोण बनाती है, जीरो। क्या बनाता है, जीरो। ठीक है, यही यदि आई जे कह देता तो आई के साथ में जे कितने डिग्री का कोण बना रहा है, नब्बे डिग्री का, देख रहे हो ना। तो आई के साथ में आई कितने का, जीरो डिग्री का, तो कॉस थीटा का जो मान है वो आ जाएगा जीरो। आई वेक्टर का इसका वैल्यू बताया था ना इकाई सदिश या मात्रक सदिश में, इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, और इसका वैल्यू भी वन होगा। और कॉस जीरो का मान जानते हैं ना त्रिकोणमिति में, त्रिकोणमिति कहीं नहीं छोड़ने वाला है, त्रिकोणमिति कॉस जीरो का मान एक होता है, इसको गुना कर दोगे एक आ जाएगा। तो I vector dot I vector equal to one हो जाएगा। फिर लाइट कट गई, वेट करते हैं दोस्त, यही प्रॉब्लम है कि लाइट बीच में कट जाती है तो दिक्कत होता है थोड़ा सा, इसको थोड़ा सा माफ़ करिएगा मेरे को, ठीक है, बीच में डिस्टर्ब कर रहा है लाइट। तो I vector dot I vector equal to one हुआ। निकालना है क्या आप लोग को? बिल्कुल आया होगा। अब जैसे हम कहेंगे आप लोगों से कि J vector dot J vector क्या होगा, तो J vector dot J one होगा। क्यों? प्रूफ भी दिखाया है ना कि जे वेक्टर इस फार्मूला पर ए का मान जे है, बी का मान जे है, इस फार्मूला पर तोड़ेंगे तो J vector dot J vector into cos theta, theta कहां पर आएंगे, जे वेक्टर डॉट जे में ही रहना है, तो इसके साथ जीरो डिग्री का कोण बनाएगा तो जीरो, जे वेक्टर का वैल्यू वन, जे वेक्टर का वैल्यू वन, कॉस जीरो का मान वन, वन आ जाएगा। तो आपको तो अब बातें समझ में आ गई होगी, आया कि नहीं आया? बिल्कुल आया होगा। अब जे डॉट जे तो बना दिए दोस्त, अब आपसे हम पूछ देंगे कि के वेक्टर डॉट के वेक्टर आप इसे होमवर्क में बनाना, बना दोगे ना? हंड्रेड परसेंट बना दोगे मेरे भाई, बहुत इजी है, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, समझ में आ गया ना? एक ही जैसा वेक्टर में दिया गया हो, डॉट में हो तो उसका वैल्यू वन, प्रूफ भी बता दिए। अब याद करने का ट्रिक क्या होता है, इससे क्या अच्छा हो सकता है बताओ, पूरा लाइफ टाइम के लिए आपको बता दिए, कभी भूलोगे नहीं। अगला ये इसका दूसरा चौथा में होता है, तीन टाइप का ये हो गया, एक टाइप का हो गया, दूसरा टाइप का, चौथा मन नहीं कहो इसको, फर्स्ट कहो क्योंकि टाइप इसका अलग है। अब यदि हमसे कह देगा ना कि I vector dot J vector, अब चेंजिंग हो गया, अब क्या हो गया, चेंजिंग हो गया। तो अब इसका क्या होगा, I dot J, इस फार्मूला पर तोड़ेंगे तो I vector dot J vector dot cos theta. अब थीटा कहने का मतलब देखिए तो थीटा का मान आई और जे के साथ क्या बना रहा है, आई और जे के साथ में 90 डिग्री का बना रहा है, थीटा का वैल्यू 90 आ गया, हो गया 90। अब देखिए आई वेक्टर का वैल्यू वन, जे का वन हो जाएगा और कॉस 90 का जीरो, जीरो में किसी भी संख्या से गुना करेंगे जीरो। आया समझ में? अगला इसका देखिए, इसमें दूसरा जब कहा देगा जे और के, J vector dot K vector का वैल्यू वही same formula, J vector dot K vector dot cos theta. Theta का मान इसके साथ कितने डिग्री बनाएगा, इसके साथ भी 90 डिग्री बनाएगा, क्योंकि जब देखो एक्स वाई जेड जो एक्सिस होता है ये थोड़ा हम लोग दिखा नहीं पाते हैं, ठीक है, ये अभी नहीं तो ये भी क्या होता है 90 डिग्री का ही बनाता है। इसको अच्छे से पढ़ाए थे इलेवेंथ क्लास में हम, ठीक है, कैसे ये बनाता है 90 का। इसको थ्री डी में देखोगे तब ये 90 को दिखता है, ऐसे बोर्ड पर दिखाई नहीं दे सकता है, ठीक है। तो क्या होगा, ये भी कितने का बनाएगा, 90 का बनाएगा, तो यहाँ भी कॉस 90 हो जाता है, वन इंटू वन कॉस नब्बे का जीरो, जीरो हो गया। ये होता है तरीका डॉट प्रोडक्ट निकालने का, याद हो गया ना। अब क्या आप जे और के हो गया तो अगला और के वेक्टर और आई वेक्टर नहीं बना दोगे, इसके साथ भी क्या बनाता है, 90 का ही बनाता है, one into one into zero, ये भी जीरो। बात समझ में आई ना। तो सिंपल सी बात है कि जब आई के साथ आई वेक्टर रहेगा उसका वन, जे के साथ में जे रहेगा वन, के के साथ में के रहेगा वन। लेकिन जब आई जे के साथ में होता है जीरो, जे के साथ में होता है जीरो, के आई के साथ में जीरो। याद हो गया, प्रूफ भी बता दिए। अब क्या बता सकते हैं आपको याद करने का तरीका बताओ। थोड़ा सा चौक खत्म हो गया, दूसरा हम चेंज कर लेते तो याद हो गया ना। चलिए आइए तो हम अब कुछ क्वेश्चन देखेंगे और आप लोग को भी बनाने के लिए देंगे, ठीक है। आइए तो आइए, एकदम गर्दा उड़ा दिया जाए यार, एकदम बिल्कुल मजा आएगा। वेक्टर तो कुछ नहीं है, बहुत ईजी है, समझ गए। बस आप लोग डर जाते हो इसलिए दिक्कत हो जाती है। क्या क्या आपने अभी फार्मूला पढ़ा, फार्मूला आपने क्या क्या पढ़ा, आपने पहला नंबर फार्मूला पढ़ा कि I vector dot I vector, J vector dot J vector और के वेक्टर डॉट के वेक्टर रहेगा, उसका वैल्यू एक होता है, याद रहेगा ना। अब दूसरा आपने क्या पढ़ा, आई के साथ में जे रहेगा या जे के साथ में के रहेगा और के के साथ में आई रहेगा, उसका वैल्यू जीरो होता है। याद हो गया ना, यही ना छह फार्मूला भी पढ़े थे। अब आपको हम कुछ क्वेश्चन देते हैं, एक क्वेश्चन करेंगे, बाकी आप लोग को करना होगा, कर दोगे ना? आइए, ठीक है, चलिए तीन क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा हम बना दें बोलो? हम बना देते हैं पहला, बाकी सब एक ही जैसा बनेगा, ठीक है। अब ऐसा मत करना कि सर इजी वाला आप बना रहे हो, हार्ड वाला नहीं बना रहे हो। भाई साहब सब इजी है, एक भी हार्ड नहीं है, ठीक है। तो हम पहला बनाते हैं, कैसे बनाएंगे ये फार्मूला याद रहेगा तो बहुत सिंपल बन जाएगा। जैसे आप लोग पढ़े हो ना क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, आई लेंगे इन दोनों से करा देंगे, आई लिए ना इन दोनों से करा देंगे, two I plus four J, फिर प्लस जे है ना, प्लस जे, जे लेंगे इन दोनों से करा देंगे, two I plus four J. अब आई और टू आई से करेंगे तो देखो तो I dot I, I dot I क्या होता है, वन होता है, यानी टू से और वन से करेंगे तो टू हो जाएगा। I dot J, I dot J से कराना है ना, I dot J, I dot J zero होता है और इसमें फोर है तो क्या कर देगा जीरो प्लस जे से और आई से, आई जे कहो चाहे जे आई कहो, बात एक ही है, तो जे आई कर दिया, जे आई, जे आई को चाहे आई जे कहो, उसका भी वैल्यू क्या होगा जीरो, यानी दो फिर गुना करेगा तो उसमें भी जीरो ही हो जाएगा। जे डॉट जे वन होता है, अब फोर है तो फोर हो गया, फोर और टू सिक्स आंसर। बस मल्टीपल करो, आई आई आता है वन करोगे आई जे आएगा, जीरो कर दोगे वो सब जीरो कर देगा। इस तरह से डॉट प्रोडक्ट का क्वेश्चन बनता है। तो आप दो क्वेश्चन बना करके हमें व्हाट्सएप पर शेयर करना होगा आपको eight three eight three eight nine six one one nine पर। क्या बना दोगे? बिल्कुल बनेगा, कोई हार्ड नहीं है, बहुत ही इजी है, बस मेहनत करते रहना है, पढ़ते रहना है। बात समझ में आई ना? कर दोगे या नहीं कर दोगे? कर दोगे। तो अगले वीडियो में जो एपिसोड टू होगा उस वीडियो में हम लोग cross multiply sorry cross product देखेंगे, वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट। अभी हमने डॉट प्रोडक्ट सीखा, अगले वीडियो में क्रॉस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी जरूर देखना अगले वीडियो में, ठीक है। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसका जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छे तरीका से हम बताने की कोशिश किया ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। जेन्युइन तरीका से बताया कि प्रूफ भी बताया, कैसे याद करेंगे बताया, सब कुछ बता दिए। देख लिए होंगे तब आपको फंसेंगे नहीं कहीं पर डॉट प्रोडक्ट में। मेरे को हंड्रेड परसेंट बिलीव है, तो आपको कितना बिलीव है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। चलिए एपिसोड टू में मिलते हैं।